Hey guys, welcome back. तो हम पढ़ रहे थे अपना c course, अपनी c playlist को ओपन कर लेते हैं। लास्ट वीडियो में हमने बात करी थी यहाँ पर रिटर्न क्या होता है c के अंदर। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि हमारा Parameter और Argument फंक्शन के अंदर क्या होता है। तो बिना टाइम वेस्ट करे अपने turbo c++ को ओपन कर लेते हैं। ठीक है, ठीक। तो ये हमारा twenty eight tutorial parameters and arguments. ठीक, आ, इसे हटा देता हूँ। तो ला, मैंने लास्ट वीडियो में आपको रिटर्न बता दिया था। ठीक है, तो पहले रिटर्न वाला वही प्रोग्राम बनाएंगे छोटा सा, उसके बाद अपने पैरामीटर्स और आर्ग्यूमेंट्स को भी यहाँ पर बता दूंगा क्या होता है और उनके बीच में डिफरेंस क्या होता है ये भी बता दूंगा। तो बस स्टार्ट कर लेते हैं अपना वीडियो को। यहाँ क्या होगा, आ, मैंने क्या बनाया था लास्ट टाइम पर, वैसे मुझे एग्जैक्टली ध्यान तो नहीं क्योंकि मैं कई दिन बाद ये वीडियो बना रहा हूँ, तो जहाँ तक मुझे ध्यान है मैंने इस टाइप से किया था, ऐड, ऐड किया था और उसके बाद इस इसको किसी वैल्यू के अंदर स्टोर कर लिया था, फॉर एग्जांपल ऐसे ए, और यहाँ पर फिर उसे प्रिंट एफ कर लिया था, परसेंटेज डी और एन परसेंट ए। ठीक है, और ये ऐड वाली वैल्यू हमने अब ऊपर फंक्शन से उठाई थी। रिटर्न है तो इंट टाइप का ऐड। मैं लास्ट वाला प्रोग्राम बना रहा हूँ एक्चुअली थोड़ा सा आपको समझाने के लिए, बस एक मिनट हो गया बस। X equal to five, y equal to ten और z equal to x plus y। I hope यही था, और रिटर्न में हमने कर दिया था z। ठीक है, तो ये हमारा प्रोग्राम था। अब इसे रन करते हैं तो ये हमारा प्रोग्राम रन कर दे रहा है। ठीक, तो यहाँ पर अब क्या हुआ देखो, ये तो आपको पता है अच्छे से क्या हुआ है। तो हम यहाँ पर यूज करेंगे Parameter और Argument। ठीक, हम क्या करेंगे, अभी हमने क्या किया, हमने जो अपना फंक्शन बनाया उसके अंदर अपने खुद के वेरिएबल्स क्रिएट किए, वहां पर हमने उस फंक्शन उस वेरिएबल्स को वैल्यू वहीं पर दे दी, ये दोनों। ठीक है, और उसके बाद वैल्यू को अपडेट करके रिटर्न कर दिया। फॉर एग्जाम्पल अब एक सिचुएशन लीजिए कि ये वैल्यूज एक्स और वाई की ये वैल्यू आप चाहते हो यूजर से ले लें, बट यहाँ तो आपने मेन के अंदर तो ऐसा कोई ऑप्शन दिया ही नहीं है। ठीक है, बट हम चाहते हैं ये वैल्यू हम लें यूजर से, ऐसा हम चाहते हैं। ठीक, उस कंडीशन में क्या होगा, ये एक्स और वाई वैल्यू हमें कहाँ कहाँ डिक्लेयर करनी पड़ेगी, यहाँ पर।
या तो हो सकता है, अरे यार सॉरी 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 सॉरी, ऐसा तो हम यहाँ पर भी कर सकते हैं, मतलब यहाँ पर स्कैन एफ प्रिंट एफ लगाकर यहाँ पर भी कर सकते हैं, बट हम क्या करेंगे, ये वेरिएबल्स यहीं पर बनाएंगे। Let's say x equal to five, या इसे हटा लेते हैं, int x comma y comma z। हमने यहाँ पर तीन वेरिएबल ले लिए, ठीक है। अब x की वैल्यू हमने यहाँ पर दे दी फाइव, y की वैल्यू हमने दे दी टेन और z की वैल्यू हमने दे दी फिफ्टीन, ठीक है। ये थोड़े अलग दिखे या वैसे भी चलो कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर हमने बना दिया तो इसे हटा देते हैं यहाँ से, ठीक है। अब हमारा जो इंट फंक्शन है इसके अंदर फिलहाल कुछ भी नहीं है, ये एक एम्प्टी फंक्शन है, इसमें फिलहाल कुछ भी नहीं है, ये ना कुछ रिटर्न करा ना इसके अंदर अभी कोई कंटेंट है, ठीक। अगर हम अपने मेन के अंदर देखें तो मेन के अंदर हमने तीन वेरिएबल बनाए हैं और उसी तरीके से तीन वेरिएबल को डिक्लेयर कर दिया है, डिक्लेयर कर दिया है, इनिशियलाइज भी कर दिया है। और उसके बाद हमने क्या करा है, यहाँ पर इसे हटा दिया। अब क्या करेंगे, हम चाहते हैं ये जो एडिशन वाला फंक्शन है, ये वाला, ये ये यहाँ ना होकर ये हो ऊपर। अगर ऐसा करेंगे तो हमें z की भी ज़रूरत नहीं है फिर, और इस लाइन की भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। हम चाहते हैं, क्योंकि ये क्या हो रहा है, हम यहाँ पर हम क्या चाहते हैं, देखो मैं आपको बता देता हूँ। हम चाहते हैं ऐड के लिए एक फंक्शन बनाना, उसी तरह से सब्ट्रैक्शन के लिए एक फंक्शन बनाना, उसी तरह से मल्टीप्लिकेशन के लिए एक फंक्शन बनाना। बट ऐसा अगर हम ये जो हमारी एक्स और वाई वैल्यू है, हम चाहते हैं इसे हम बार बार ना दें, सिर्फ एक ही बार दे दें, ठीक। अब क्या होगा, यहाँ पर कोई भी एक फंक्शन है, इस फंक्शन के अंदर हम इस x और y की वैल्यू को दे देंगे as a argument x comma y। इसे हटा देते हैं, यहाँ पर ये रहा x comma y। x क्या है, एक इंटीजर टाइप की वैल्यू है जो कि है फाइव, और y क्या है, एक इंटीजर टाइप की वैल्यू है जो कि है टेन, ठीक है। इंटीजर टाइप की वैल्यू और इंटीजर टाइप की वैल्यू। आप यहाँ पर देखो ये है ऐड और इसके अंदर दो फंक्शन पास हैं, बट अगर आप यहाँ देखोगे तो ऐड तो है बट कुछ भी पास नहीं है। यहाँ पर क्या पास है, इंटीजर टाइप का और दूसरा भी इंटीजर टाइप का, x भी इंटीजर टाइप का y भी इंटीजर टाइप का, तो हमने ऐसे लिख दिया, ठीक है। बट हमें x और y के लिए कोई वेरिएबल भी देने पड़ेंगे ऊपर की तरफ यहाँ पर, क्योंकि हमारे पैरामीटर्स, अब यहाँ पर जो हम डिफाइन कर रहे हैं ना, यहाँ लिख रहे हैं ऊपर की साइड, ये होते हैं पैरामीटर, पैरामीटर।
Parameter समझ रहे हो? यहाँ पर जो लिखा वो लिखेंगे हम Parameter, और यहाँ पर जो हमने पास किया है, हमने पास किया है आर्ग्यूमेंट और डिक्लेयर कर रहे हैं यहाँ पर Parameter कंडीशन, ठीक है, एक बी, इस टाइप से देख लो। हमने यहाँ पर दो Parameter दे दिए और एज अ आर्ग्यूमेंट हमने यहाँ पर एक्स और वाई को पास भी करा दिया। अगर क्या हुआ, कंपाइलर यहाँ पर आया, उसने देखा एक फंक्शन है जिसके पास दो आर्ग्यूमेंट पास हो रहे हैं, ठीक है। अब दो आर्ग्यूमेंट पास हो रहे हैं तो इसका मतलब ऐसा कोई फंक्शन होगा ऐड नाम का जिसके अंदर दो Parameter भी होंगे। ऐसे ही तो ऐड नाम का एक फंक्शन हैगा जिसके पास दो Parameter भी पास हो रहे हैं, ठीक है। मैं एक्चुअली बहुत basic तरीके से पढ़ा रहा हूँ ताकि सबको समझ आए। तो अगर आपको स्लो लग रहा है थोड़ा सा फास्ट कर लीजिए, फाइव, वन पॉइंट फाइव या टू पर, मैं सबके लिए बता रहा हूँ, ठीक है। तो इतना समझ आ गया, ठीक। अब इसके बाद क्या होगा, हमें ए और बी को जो वैल्यू है, मतलब ये जो x है ना, ये x, ये वैल्यू आ गई a के अंदर, कॉपी, ओरिजिनली कॉपी वैल्यू आई है। अब y की एक कॉपी वैल्यू आ गई किसके अंदर, b के अंदर, ठीक है। ठीक, हमें क्या करना है, एक सम चाहिए। यहाँ पर सम के हमारे पास दो तरीके हैं, हम चाहते हैं, चाहें तो इंट टाइप का z बनाएंगे और यहाँ पर हम कर देंगे a प्लस बी और रिटर्न कर देंगे हमारे z को, ठीक है। पहले हम z को प्रिंट करा रहे थे बट हमने यहाँ पर करा दिया रिटर्न। तो रिटर्न कराने पर क्या होगा, हमारे z एक वैल्यू दे रहा होगा जैसे कि पहले दे रहा था, मतलब ऐड एक वैल्यू दे रहा होगा जैसे कि पहले दे रहा था, और यहाँ पर हमने सेमीकोलन लगा दिया। और अब इस टाइप का एक वेरिएबल भी है हमारे पास एडिशन के नाम का, या फिर हमें वेरिएबल बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है, हम सिंपल इसे प्रिंट करा सकते हैं। जैसे कि मैंने बताया कि ये कोई ना कोई वैल्यू रिटर्न कर रहा है इंट टाइप की इस समय, ठीक है। तो हम या तो उसे वेरिएबल के अंदर स्टोर करा सकते हैं या फिर उसे प्रिंट करा सकते हैं। तो हम यहाँ पर इसे प्रिंट करा लेंगे, ठीक है। जो वैल्यू है वो किस टाइप की है, इंटीजर टाइप की, इंटीडी, और ये एक वैल्यू रिटर्न कर रहा है, तो बस खत्म, इतना ही है। अगर हम इसे यहाँ पर रन करेंगे तो ये रन हो जाना चाहिए। एक एरर आ रहा है, देख लेते हैं, parameter A is never used. एक सेकेंड, सॉरी, ये क्या बोला, Parameter ए, सुना आपने रीड करा क्या बोला इसने, Parameter ए। एक्चुअल में मैं आपको डिफरेंस बता रहा हूँ Parameter और आर्ग्यूमेंट में। तो यहाँ पर ये दोनों हैं Parameter और नीचे जो हमने पास किया है ये है आर्ग्यूमेंट, ठीक है। आर्ग्यूमेंट पास होते हैं और जो ऊपर डिक्लेयर किए जाते हैं कंडीशन के थ्रू वो है Parameter, ए और बी है पैरामीटर्स, ठीक है। अब रन करते हैं, फिर से क्या रहा है, प्रिंट एफ, ठीक है, चलो तो 15 इतना हो गया। मतलब हमारा एडिशन वाला प्रोग्राम पैरामीटर्स और आर्ग्यूमेंट के साथ हमने अच्छे से बना लिया है। अब क्या है, इसी तरीके से हम एक सब्सट्रैक्शन का प्रोग्राम बनाएंगे। तो हमें एक फंक्शन बनाएंगे सब नाम का, जिसके अंदर हम पास कर देंगे एक्स और वाई को एज अ आर्ग्यूमेंट, और एक मल्टी टाइप का फंक्शन बनाएंगे जिसके अंदर हम एक्स और वाई को एज अ आर्ग्यूमेंट पास कर देंगे। ठीक है, अगर हम सबकी बात करें तो इस, इसका मतलब हम यहाँ पर भी ये कर पाएंगे प्रिंट एफ परसेंटेज डी, और इसी तरह यहाँ भी कर पाएंगे प्रिंट एफ। ठीक है, तो ये काम करने के लिए अब कंपाइलर देखेगा सब एक्स कॉमा वाई एक फंक्शन है, बट अभी हमने ऐसा कोई फंक्शन नहीं बनाया तो ये एरर देगा। चलो बना लेते हैं इंट टाइप का, क्योंकि ये इंटीजर टाइप की वैल्यू रिटर्न कर रहा है। देखो यहाँ पर हमने क्या रखा है, इंट टाइप का, तो रिटर्न करेगा इंट टाइप का। तो इंट नाम क्या है, सब इंट कॉमा इंट, और पैरामीटर्स का नाम लिख लेते हैं, ए और बी रख लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, हमें क्या करना है, रिटर्न करना है। क्या रिटर्न करना है, ए माइनस बी, सिंपल, यही तो था। उसी तरह अगर हम मल्टीप्लाई के लिए बनाए तो मल इंट टाइप के दो वेरिएबल्स हैं जो हमने पास किए हैं, ए कॉमा बी नाम दे दिया, रिटर्न ए इंटू बी। ठीक है, कुछ एरर है देख लेते हैं, फंक्शन कॉल मिसिंग, चलो ठीक है, बैकस्लैश एन डाल देते हैं ताकि हमें अंतर मालूम पड़े, नई लाइन में प्रिंट करा लेते हैं इससे पहले। चलो ठीक है, तो ये रहा पहला आंसर है 15, दूसरा आंसर है माइनस फाइव, तीसरा आंसर है 50। आई होप कि आपको समझ आ गया होगा इस तरह के फंक्शन किस तरह बनाए जाते हैं। आई होप कि आपको सारी चीज़ समझ आ रही हैं। समझ आ रही हो तो कमेंट में प्लीज़ लिख देना समझ आ रही है, ताकि मुझे मालूम पड़े कि समझ आ रहा है एटलीस्ट। और अगर ये playlist एक्सेस नहीं करी है तो कर लेना, बाकी वीडियोस आती रहेंगी टाइम से। आई मैं ट्राई करूँगा भाई पूरा, एक्चुअली थोड़ा बिजी शेड्यूल चल रहा है इसलिए दिक्कत हो रही है। ठीक है ना, फिर मिलेंगे, बाय।